Hello everyone, welcome to Concept IQ. आप सभी का स्वागत है tea time current affairs with Shivam sir daily at 6 PM for all competitive exam. आइए शुरू करते हैं आज के tea time current affairs session को। So guys, quiz of the day. आज के quiz का पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। Who is the author of book titled The India Way Strategies for an Uncertain World? तो आपको बताना है The India Way Strategies for an Uncertain World इस किताब का ऑथर कौन है। तो आपके ऑप्शन है doctor Harshvardhan, S Jaishankar, Urjit Patel and Viral V Acharya. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who has taken charge as a commandant of Indian Navy Academy? तो आपको बताना है किन्होंने चार्ज संभाला है as a commandant of Indian Navy Academy and आपके ऑप्शन है M A Hampiholi, Dinesh K Tripathi, Sunil Lamba and Vinay Badhwar. तो गाइज इसका आंसर आप हमें जरूर से कमेंट सेक्शन में बताइएगा एंड आपको कोई भी डाउट आता है तो ऊपर दिए गए आई बटन पर जाकर आप पुराने वीडियो दे सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आज की फर्स्ट अपडेट की ओर। 30th July is observed as International Friendship Day, right? So 30th जुलाई को मनाया जाता है आपका International Friendship Day and second August यानी कि कल हमने बनाया था फ्रेंडशिप डे एंड आज है हमारा पावन त्योहार that is Rakshabandhan. So guys आपको रक्षाबंधन की लख लख बधाइयाँ। सो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर। Hardik Satish Chand Shah appointed as new private secretary to PM Modi. तो आपको नाम याद रखना है, हार्दिक सतीश चंद शाह जी अपॉइंट किए गए हैं as new private secretary to PM Modi, right. आगे बढ़ते हैं। So next update is Ministry of Education has set up Stay in India and Study in India committee, right. तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने एक कमेटी बनाई है जिसका नाम है Stay in India and Study in India and इस कमेटी के चेयरमैन बनाए गए हैं डीपी सिंह, राइट। तो इस पूरी अपडेट से एक बात और आपने याद रखनी है कि अब यूनियन एचआरडी मिनिस्ट्री का नाम चेंज हो चुका है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, यानी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्ट्री का नाम अब बदल के रख दिया गया है ministry of education, right. So आगे बढ़ते हैं। As per report released by FAO, India spotted ranked third in world in terms of gaining forest in last decade. So ये रिपोर्ट रिलीज की गई है बाय FAO and इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग हमारा भारत विश्व के तीसरे स्थान पर है जिसने अपना फॉरेस्ट लैंड बढ़ाया है, राइट। कब, कितने टाइम में बढ़ाया? लास्ट डिकेड में। तो लास्ट 10 साल में इंडिया ने अपना फॉरेस्ट लैंड बढ़ाया है। एंड फर्स्ट पोजीशन पे कौन है आपका? चाइना, सेकंड पे है ऑस्ट्रेलिया, थर्ड पे कौन है? हमारा प्यारा भारत।
So guys, next update is Varun Sridhar appointed as CEO of Paytm Money. So Varun Sridhar ji को अपॉइंट किया गया है CEO of Paytm Money. So founder है पेटीएम के विजय शेखर शर्मा एंड पेटीएम का हेडक्वार्टर है नोएडा में। So moving to next update, MobiKwik launched a personal UPI payment link mpay.me. So MobiKwik ने लॉन्च किया है एक personal UPI payment link mpay.me. So आगे बढ़ते हैं। So biggest update is ASHRAY, the medical bed isolation system to combat COVID-19 is developed by DIET. So आपको ध्यान रखना है ASHRAY the medical bed isolation system ये बनाया गया है बाय डाइट एंड डाइट की फुल फॉर्म है defence institute of advance technology and DIET का हेडक्वार्टर है पुणे महाराष्ट्र में। So guys next update, Bijapur Chhattisgarh tops NITI Aayog Delta ranking of aspirational district for Feb June 2020। So NITI Aayog की जो रैंकिंग है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट की, उसमें टॉप किया है बीजापुर ने एंड बीजापुर डिस्ट्रिक्ट है छत्तीसगढ़ की, राइट। एंड ये जो रैंकिंग दी गई है ये दी गई है for Feb June 2020 and the reason being जो बेसिक फैसिलिटीज हैं जैसे आपकी इलेक्ट्रिसिटी, आपकी रोड, आपकी सीवेज, आपका वाटर, इन सब पर बहुत अच्छे से काम किया गया है, right. So moving ahead, Narendra Modi and Pravind Jugnauth virtually inaugurated Supreme Court building in Port Louis, Mauritius. So Narendra Modi ji ने एंड प्रवीण जुगनाथ जो कि पीएम है मॉरिशस के, इन्होंने वर्चुअली इनॉग्रेट किया Supreme Court building in Port Louis, Mauritius. And आपको ये चीज़ और याद रखनी है कि जो सुप्रीम कोर्ट बिल्डिंग है जो बनी है पोर्ट लुइस में, इसमें भारत ने भी फाइनेंशियली सपोर्ट किया था। एंड हमारे high commissioner of India to Mauritius हैं तन्मय लाल, राइट। सो मॉरिशस के पीएम है Pravind Jugnauth and capital of Mauritius is Port Louis. So moving forward, NASA launch new Mars rover named Perseverance. तो नासा ने हाल ही में एक न्यू मार्स रोवर लॉन्च किया है जिसका नाम है परसिवरेंस एंड इसका मेन एम है to seek sign of past life. So another update is ISRO will allow private entities to set up their launch facility at Sriharikota. तो इसरो ने अब अलाउ किया है प्राइवेट कंपनीज को कि वो अब अपने लॉन्च फैसिलिटी डेवलप कर सकते हैं श्रीहरिकोटा में। तो आपको नाम याद रखना है कि श्रीहरिकोटा पे अब प्राइवेट कंपनीज अपने लॉन्च पैड बना सकती है। एंड ये माना जा रहा है कि इस स्टेप से अब प्राइवेट सेक्टर भी अपना योगदान दे सकेगा स्पेस मिशन में। सो इसरो के चेयरमैन है हमारे के सिवन जी।
Right. So next update is My G O V to organise a logo design contest. So हमारी भारत सरकार ने my G O V dot in platform पर स्टार्ट किया है Atmanirbhar Bharat logo design contest. So इस कंटेस्ट में इंडियन सिटीजन्स पार्टिसिपेट कर सकते हैं एंड अपने आइडिया शेयर कर सकते हैं, राइट। सो जो ये माई जी ओ वी प्लेटफॉर्म है ये लॉन्च किया गया था by PM Modi ji and इस प्लेटफॉर्म का मेन मकसद ही यही था कि एक कॉमन प्लेटफॉर्म बना पाए बिटवीन सिटीजन्स एंड गवर्नमेंट। बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर। So next update is Babita Phogat and Kavita Devi is appointed as deputy director of sports department. So Haryana सरकार ने अपॉइंट किया है international wrestler Babita Phogat and kabaddi player Kavita Devi ji को as deputy director in sports and youth affair department. Haryana के सीएम है मनोहर लाल खट्टर, गवर्नर है Satyadev Narayan and the state mammal of Haryana is black buck and the state bird of Haryana is black francolin. बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर। So next update is S N Rajeshwari is appointed as CMD of Oriental Insurance. So S N Rajeshwari ji को अपॉइंट किया गया है chairman cum managing director of Oriental Insurance. तो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की ओर। BIEL international chess festival जो कि आयोजित किया गया था स्विट्जरलैंड के अंदर, इसमें भारत के हरिकिशन जी ने सेकंड स्पॉट हासिल किया है, right. So the next update is Padma Shri awardee Sonam Tshering passed away. So हमारे पद्मश्री अवार्डी सोनम टीरिंग जी का हाल ही में निधन हुआ है एंड इन्होंने कंट्रीब्यूट किया था in the field of folk music. So moving to last update, green AG project launched in Mizoram. So green AG project launch किया गया है मिजोरम में एंड इसको फंड किया गया है बाय ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी द्वारा। And the aim of Green AG project is to transform Indian agriculture without compromising country's food security and farmers income. So जो मेन एम है इस ग्रीन एजी प्रोजेक्ट का वो है कि जो हम लोग कॉमन प्रैक्टिसेस करते हैं अपने इंडियन एग्रीकल्चर में उसको ट्रांसफॉर्म करना, और ये देखते हुए कि हमारी जो फार्मर्स की इनकम है एंड जो हमारा उस प्रोडक्टिविटी है लैंड की उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज ना हो। सो मिजोरम के सीएम है जोरमथांग, गवर्नर है PS Pillai and the capital of Mizoram is Aizawl. So guys कल का quiz भी डिस्कस कर लेते हैं। कल के quiz का पहला क्वेश्चन था on which day Kargil Vijay Diwas is observe. So आपको बताना था किस दिन कारगिल विजय दिवस मनाया जाता है। सो द राइट आंसर है twenty six July. So on twenty six July.
1999 को हमारे आर्मी का ऑपरेशन विजय सक्सेसफुल हुआ था एंड हमने हमारे पुराने पोस्ट रिकैप्चर किए थे पाकिस्तान से, राइट। सो इसीलिए हर साल 26 जुलाई को हम मनाते हैं कारगिल विजय दिवस। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, which state launch e Sachivalaya portal? तो आपको बताना था किस राज्य ने लॉन्च किया है ई सचिवालय पोर्टल एंड इसका राइट आंसर है पंजाब। तो पंजाब गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है ई सचिवालय पोर्टल एंड इस ई सचिवालय पोर्टल के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति अपॉइंटमेंट ले सकता है सीएम से मिलने के लिए, राइट। पंजाब के सीएम है हमारे captain Amarinder Singh. So guys that's all for today. खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए tea time current affair with Shivam sir daily at 6 PM। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।